Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए अगर आप कोई ऐसा शेयर ढूंढ रहे हो जिसके अंदर कैपेबिलिटी है और जिसके नंबर्स दिखा रहे हैं कि वो अगला BAJAJ FINANCE बन सकता है, तो बिल्कुल इस शेयर को देखो। मैं इसको, ये एक बहुत छोटा शेयर है, BAJAJ FINANCE से कंपैरिजन करना इसका मतलब कि हाथी और चींटी का सवाल है। लेकिन यहाँ पे अगर आप इस शेयर को देखोगे, जिस एक छोटे से शेयर को मैं बात कर रहा हूँ, उसके प्रॉफिट को देखोगे, पिछले दस साल का जो ग्रोथ देखोगे, तब आप कहोगे हाँ बिल्कुल ऐसे ही ग्रो कर रहा है जैसे BAJAJ FINANCE ग्रो किया था। कमाल की ग्रोथ। आज क्वार्टरली रिजल्ट आया है और उसके प्रॉफिट के नंबर्स को आप देखोगे कहोगे अरे वाह क्या ग्रोथ है, मुझे तो ये शेयर खरीदना चाहिए। और इसके वीडियोस में बहुत टाइम पहले से आपको बताते हुए आ रहा हूँ कि हाँ भाई गोल्डन क्रॉसओवर बन चुका है, मौका है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए और समझिए इस स्टॉक के बारे में। मैं तो यही कहूंगा कि अगर आप पूरा देख के आपने क्या सोचा उसको, चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, जो भी आपने सोचा इस स्टॉक के बारे में, BAJAJ FINANCE जैसा ये बन सकता है नहीं बन सकता, क्या पॉसिबिलिटीज इसकी है, तो कमेंट के थ्रू जरूर बताइएगा। फिलहाल मैं आपको लेटेस्ट जो इसका रिजल्ट आया वो दिखाता हूँ साथ में। ये देखिए, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले, फिर बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। स्टॉक की तरफ लेके चलता हूँ BAJAJ FINANCE. अब BAJAJ FINANCE को मैं कहता हूं अगर नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल की दुनिया का बेताज बादशाह मान के चलिए BAJAJ FINANCE को, मतलब कि ये सारे शेयर्स का बाप है एन बी एफ सी पे। अगर आप देखो ढाई लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन, चार हजार का प्राइस लगातार पिछले साल अक्टूबर टाइम फ्रेम पे जब मैंने कई सारे वीडियोस बनाए थे BAJAJ FINANCE का, बिल्कुल उन्नीस सौ दो हज़ार के लेवल पे आ गया था और एक साल के अंदर आपके पैसे को डबल से कहीं ज्यादा रिटर्न दे दिया। नो डाउट जबरदस्त जंप, जबरदस्त प्रॉफिट ग्रोथ, जबरदस्त सेल्स ग्रोथ। लेकिन हम इसकी बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं इस स्टॉक की, Manappuram Finance limited. अब Manappuram Finance को देखिए, छोटा सा शेयर, मैं इसको कहूंगा स्मॉल कैप से मिड कैप की तरफ ये शेयर गया है। इसमें भी बड़ी गिरावट आई थी, लेकिन इस स्टॉक में काफी कुछ पॉजिटिव देखने को मिला मुझे। अब बात ऐसी है, मार्केट कैपिटलाइजेशन चौदह फोर्टीन थाउजेंड करोड़ का है, सेल्स ग्रोथ बीस परसेंट की है, प्रॉफिट ग्रोथ थर्टी सेवन परसेंट का है। और बात करता हूं, अब देखिए बैंकिंग फाइनेंशियल का शेयर है, बैंकिंग का नहीं फाइनेंस का शेयर है, तो डेट की बात मत करना। देखिए बहुत बार मैं बनाता हूँ एच डी एफ सी का, अगर मैं वीडियो बनाता हूँ, H D F C bank का वीडियो बनाता हूँ, BAJAJ FINANCE का वीडियो बनाता हूँ, ऐसे बहुत सारे जब फाइनेंस के शेयर्स के मैं वीडियो बनाता हूँ तो लोग वहाँ पे कहते हैं कि डेट बहुत ज़्यादा है। अब आप एक बार S B I, State Bank of India का डेट देखिए, एच डी एफ सी का डेट देखिए, तो बैंकिंग शेयर पे आप डेट मत देखिए, इसका एन पी एंड ऑल चीज़ें देखी जाती है। तो यहाँ पे देखिए मात्र वन सिक्सटी सेवन का प्राइस और ग्यारह रुपये का अर्निंग पर शेयर, और बहुत ही जबरदस्त ये शेयर मुझे लगता है। अगर मैं बात करता हूँ BAJAJ FINANCE के साथ कंपैरिजन, छोटा शेयर है लेकिन देखिए डिविडेंड भी BAJAJ FINANCE से अच्छा देता है। अब मैं आपको क्यों इसको जबरदस्त कहता हूँ, क्योंकि मैं हमेशा आंकड़ों के ऊपर मैं जाऊं, अगर आंकड़े यानी कि रिवेन्यू, प्रॉफिट, इनके ऊपर जाऊं तो मुझे इसमें कैपेबिलिटी दिखती है, आपको भी दिखेगी। ये देखिए रिवेन्यू देखिए दो हज़ार छह सात में ये बीस चालीस करोड़ का था, ये देखिए क्या ग्रोथ है, चालीस से अस्सी, अस्सी से एक सौ साठ, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ दिखा रहा है। और आज की डेट में मोर देन फोर थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू, और प्रॉफिट देखिए, जो चार करोड़ का प्रॉफिट हुआ करता था वो दस करोड़ गया, दस से बीस गया, बीस से तीस गया, और आज की डेट में हजार करोड़ के पार का प्रॉफिट। अब ये सारी चीजें देख के आपको ग्रोथ पोटेंशियल नहीं दिख रहा है इसमें। देखिए पिछले एक साल में इसका स्टॉक डबल हुआ है पैसा, नो डाउट, लेकिन पिछले दस साल में बीस परसेंट की स्पीड से इसने आपको रिटर्न दिया है। इवन प्रॉफिट ग्रोथ देखें पिछले दस साल से कॉन्टिन्यूसली इकतालीस परसेंट का कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ है, पिछले तीन साल में सैंतीस परसेंट का, तो मतलब कंसिस्टेंटली पैसा कमा के आपको दे रहा है ये Manappuram Finance. लेकिन ये सब छोड़िए, हम बात करते हैं आज के नंबर्स की। क्या आज के नंबर भी ऐसे ही आए हैं? क्योंकि जो जुलाई से लेकर सितंबर तक ये क्वार्टर है उसके नंबर्स अब दिख रहे हैं। अब उन नंबर्स को देखते हैं। रिजल्ट जो आया है, देखिए रिजल्ट आया है साढ़े चार बजे, और इसके हिसाब से, इस रिजल्ट के हिसाब से क्या असर कल की मार्केट, यानी कि आज की डेट छह नवंबर है, याद रखें, सात नवंबर को कैसा असर देखने को मिलेगा वो आप रिजल्ट देख के बता पाओगे। देखिए इतनी तारीफ है हमने पहले ही कर दी, अब रिजल्ट बिल्कुल डल आ गया तो क्या होगा, देखिए रिजल्ट देखते हैं फिर बताते हैं। और रिजल्ट से पहले एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि डिविडेंड डिक्लेयर किया है साथ में, हर बार इस टाइम पे डिविडेंड देता है, पचपन पैसे का डिविडेंड डिक्लेयर किया है, और जिसकी रिकॉर्ड डेट बीस नवंबर की रखी गई है, ये ध्यान दें बीस नवंबर की रिकॉर्ड डेट रखी गई है। साथ में अब रिजल्ट की तरफ चलते हैं। देखिए रिजल्ट बात ऐसी है, रिजल्ट जो आया है मैं स्टार्ट करूंगा टोटल इनकम से। कंसोलिडेटेड रिजल्ट को हम देख रहे हैं Manappuram Finance का। नंबर्स जो है वो करोड़ में है, याद रखें नंबर क्या है, करोड़ में। टोटल इनकम की बात करते हैं अगर, तो तेरह सौ चौंतीस करोड़, thirteen hundred thirty four crore की टोटल इनकम हुई है, which is मैं कहूंगा बहुत ही जबरदस्त ग्रोथ। एक हज़ार सत्ताईस करोड़ से तेरह सौ चौंतीस करोड़ कितना हो गया टोटल, अगर राउंड ऑफ करके भी आप देखें तो तीन सौ करोड़ का मुझे सीधे सीधे जंप दिख रहा है पिछले साल सितंबर के कंपैरिजन में इस साल में। मैं कहूंगा ऑसम, बढ़िया। जून में कितनी थी ये, ग्यारह सौ चौरासी करोड़, तो मुझे तो बहुत बढ़िया लगा भाई टोटल इनकम में तीन सौ करोड़ का जंप। अब यही नहीं रुकूंगा मैं, थोड़ा और आगे चलूंगा, और अगर आगे चलते चलते देखिए यहाँ पे अब हम चलेंगे प्रॉफिट की तरफ, बिफोर टैक्स और आफ्टर टैक्स, क्योंकि आजकल भाई बिफोर टैक्स और आफ्टर टैक्स देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि टैक्सेशन में कई कंपनी सेव कर रही हैं। बिफोर टैक्स पाँच सौ चौदह करोड़ का प्रॉफिट है, आप क्लियरली देखिए, फिर प्रॉफिट फॉर the period देखेंगे। अब ये देखिए मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ, बिफोर टैक्स पाँच सौ चौदह करोड़ का प्रॉफिट है जो साढ़े तीन सौ करोड़ था पिछले साल। तो आप क्लियरली देख पा रहे हो कि एक सौ डेढ़ सौ प्लस चौदह, ये मान के चले एक सौ वन सिक्सटी फोर करोड़ का जंप आपको प्रॉफिट में देखने को मिला। मुझे तो काफी अच्छा लगा, काबिले तारीफ प्रॉफिट। और यही प्रॉफिट लास्ट ईयर लास्ट ईयर नहीं जून दो हज़ार उन्नीस में चार सौ चौदह करोड़ था, सौ करोड़ जून के कंपैरिजन में और लास्ट ईयर सितंबर के कंपैरिजन में एक सौ चौंसठ करोड़ जंप। ऑसम मैं कहूंगा बिफोर टैक्स। अभी हम आफ्टर टैक्स पे नहीं आए, अब आफ्टर टैक्स पे आते हैं। ये देखिए आफ्टर टैक्स पे अगर मैं आता हूं तो मुझे चार सौ सात करोड़ का प्रॉफिट दिख रहा है, और जो कि पिछले साल था दो सौ चौबीस करोड़। तो इसके कंपैरिजन में आप देखिए कितना जंप है, ये जंप सात करोड़ ये हो गया, चौबीस करोड़ ये हो गया, देखिए कितना जंप हो गया। मैं कहूंगा भाई बहुत ही बढ़िया जंप, तीन सौ से चार सौ सौ ये हो गया, और यहाँ पे आप सौ में से चौबीस और माइनस कर दीजिए, सौ में से चौबीस आप माइनस करोगे तो आपका हो गया सेवेंटी सिक्स और प्लस सात और जोड़ दीजिए इक्यासी, एक सौ प्लस इक्यावन करोड़ का मतलब भाई इक्यावन भी नहीं हो गया, कितने सेवेंटी सिक्स प्लस आपको सात जोड़ना है, कितना हुआ तिरासी करोड़ का, एक सौ तिरासी करोड़ का ये जंप। अरे वाह, ऑसम भाई। अब आप देखिए कितने किस तरीके से, क्या इस शेयर में इस रिजल्ट को देख के आप ये नहीं लगाओगे कल की जब मार्केट ओपन होगी तो कितना बड़ा गैप अप ओपनिंग देखने को मिलेगा। जी मैंने हमेशा देखा यहाँ पे रिजल्ट में अच्छा पॉजिटिव आ रहा तो गैप अप ओपनिंग, और बहुत अच्छा आता तो बड़ी गैप अप ओपनिंग। अभी आपने देखा होगा पी एन बी का रिजल्ट नेगेटिव आया, नीचे गिरा। Bharat electronics limited result negative आया, नीचे गिरा। नेगेटिव आएगा तो नीचे गिरेगा डेफिनेटली, और पॉजिटिव आता है तो काफी ऊपर जाता है। लेकिन एक बात ध्यान रखें, पॉजिटिव आने से पहले भी जो लोग खरीदारी करते हैं ना, पहले से उनको पता होता है, वो एक एक रुपए का हिसाब किताब लगा के बैठे होते हैं, वो शुरू से इसको खरीदने पे लगे होते हैं शेयर को, तो वो लोग प्रॉफिट भी बुक करते हैं इस गैप अप ओपनिंग के साथ। रिटेल इन्वेस्टर घुसने की कोशिश करता है, लेकिन वो लोग प्रॉफिट भी बुक करते हैं। लेकिन ये शेयर भाई अगला BAJAJ FINANCE ऐसा लग रहा है लगातार प्रॉफिट बढ़ता जा रहा है। अब एक नज़र में अर्निंग पर शेयर की तरफ भी लेके चलता हूँ, बहुत बातें होगी। अर्निंग पर शेयर दो रुपये छियासठ पैसे से बढ़ के सात चार रुपये अस्सी पैसे के आसपास चला गया, बहुत अच्छा मैं कहूँगा। अब पिछले क्वार्टर्स का अगर आप परफॉर्मेंस देखो तो लगातार प्रॉफिट टेबल है, बहुत बढ़िया प्रॉफिट कर रहा है। अब एक नज़र और देखते हैं। अब हम बात करते हैं किस चीज़ की, हम हमेशा एन पी ए एन पी ए कहते रहते हैं, इसका भी एन पी ए देख लेते हैं। ये देखिए किस तरीके से इसके पिछले क्वार्टर्स के एन पी ए है, इतना ज़्यादा मतलब एन पी ए आपको देखने को नहीं मिलेगा। बेसिक है zero point seven zero percent का ग्रॉस एन पी ए और net N P A zero point four zero percentage का चला। और प्रॉफिट देखिए सितंबर दो हज़ार सोलह क्वार्टर में देखिए कितना दिया था, एक सौ बानवे करोड़, इस तरीके से बढ़ता हुआ। और सितंबर दो हज़ार अठारह में आपने देखा कि दो सौ चौबीस करोड़, मतलब बढ़िया प्रॉफिट ये कमा के दे रहा है। आप खुद बताइए शेयर के बारे में। अभी के करंट एन पी ए मुझे इस रिजल्ट में देखने को नहीं मिले, और अभी जब आएंगे तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। फिलहाल मुझे ज़बरदस्त यहाँ पे जंप देखने को मिला और साथ में डिविडेंड भी डिक्लेयर किया है। और डिविडेंड के साथ साथ मैं टेक्निकली शेयर को आपको बताना चाहूँगा, वो समझें। इस स्टॉक में ऑलरेडी मैं कहूँगा गोल्डन क्रॉसओवर आ चुका है, जो कि फरवरी दो हज़ार उन्नीस में आया था, और उसके बाद शेयर ने बढ़िया पॉजिटिविटी देखने को मिली। जब इसमें मौका देखने को मिला था एंट्री का, वो था एक सौ सात आठ के लेवल पर। जब इसने जंप लेने के बाद दो सौ डे मूविंग एवरेज का सपोर्ट लिया था, बढ़िया ये लेवल था एंट्री का, और उसके बाद शेयर ने रुकने का नाम नहीं लिया। मैं कहूँगा कि ये पहला एंट्री पॉइंट, दो एंट्री पॉइंट मिले, और उसके बाद शेयर देखिए ये ब्रेकआउट आया। ब्रेकआउट जब देखिए पूरा ये तो गोल्डन क्रॉसओवर बनने के बाद किस तरीके से मौका मिला वो भी आपने देखा। ये जो मैं आपको बता रहा था यहाँ पे ब्रेकआउट आया, बड़े बड़ा ब्रेकआउट आया, वो भी आपने देखा कि ब्रेकआउट के बाद एक सौ चालीस के लेवल पे ब्रेकआउट आया था। यहाँ पे हमने रेजिस्टेंस पहले रखा था, लेकिन उसके बाद शेयर में जंप आया तो उसके बाद देखिए कहाँ गया, एक सौ चालीस से सीधे एक सौ सत्तर। अभी कुछ दिन से इसमें गिरावट आई थी, पिछले तीन दिन से लगातार ये गिर रहा था। आज की डेट में इसने लो बनाया एक सौ साठ का, और कहाँ से एक सौ तिहत्तर के लेवल से। अब कल मुझे लगता है कि ये एक सौ तिहत्तर से कहीं ऊपर ओपन होके बिल्कुल आपको ज़बरदस्त रिटर्न देने की कोशिश करेगा। अब इस शेयर में मैं golden crossover, golden crossover, death crossover बहुत कह रहा था। अब आप देखिए, इससे पहले गोल्डन क्रॉसओवर जब इसने बनाया था तब शेयर अट्ठाईस रुपये का था और किसी ने अगर ये सत्ताईस अट्ठाईस रुपये पे शेयर खरीदा होता और डेथ क्रॉसओवर पे बेचा होता तो वो अट्ठाईस रुपये का शेयर उसने ऑलमोस्ट सौ रुपये के पार बेचा होता। तो आप क्लियरली देखें और समझें, Manappuram Finance एक ज़बरदस्त मुझे लगता है यहाँ पे शेयर है, खूब कमाई करके देने वाला है शेयर ये लगता है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कॉर्पोरेट एक्शन में जाता हूँ तो डिविडेंड देता हूँ, क्योंकि ये शेयर डिविडेंड भी बहुत इसने दिए हैं। देखिए डिविडेंड ये साल में, अभी कुछ टाइम पहले भी इसने डिविडेंड दिया था, कितना डिविडेंड ये देता है साल में। देखिए नवंबर, फरवरी और मार्च और हर क्वार्टर में पचपन पैसे के आसपास का डिविडेंड ये रेगुलर दे रहा है। साथ के साथ अगर बात करते हैं बोनस की तो अब तक तीन बार बोनस भी इशू कर चुका है, मतलब बढ़िया शेयर। और बड़े शेयर होल्डर देखिए, शेयर होल्डर ने तो ज़बरदस्त पैसा इसमें लगा ही रखा है, जैसे D S P small cap fund है और बेरिंग इंडिया प्राइवेट इक्विटी है, इन लोगों ने पैसा तो खूब लगा ही रखा है। और साथ में Manappuram Finance का अगर मेजर प्रमोटर देखा जाए तो यहाँ पे नंदा कुमार वी पी इसके मेजर प्रमोटर हैं, दूसरे प्रमोटर सुषमा नंदा कुमार जी हैं। तो एक बढ़िया ज़बरदस्त शेयर। अब आप खुद बताइए क्या ये अगला BAJAJ FINANCE बन सकता है? बहुत छोटा शेयर है, नो डाउट, कंपैरिजन कुछ है नहीं, लेकिन बताइए रिजल्ट देख के, नंबर्स देख के मुझे लगता है भाई ज़बरदस्त पॉजिटिव शेयर आने वाले टाइम पे एक multibagger रिटर्न देने वाला शेयर हो सकता है ये भाई। चलिए फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूँ वीडियो को और उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और आपकी अपनी राय स्टॉक के बारे में कमेंट के थ्रू जरूर बताएं। Thank you, thank you for watching the video.